नमस्कार दोस्तों, क्या भारतीय जनता पार्टी आतंकवादी पार्टी है? क्या भारतीय जनता पार्टी नफरत से भरी पार्टी है? क्या भारतीय जनता पार्टी ही इस देश की मानवता की कातिल पार्टी है? और क्या भारतीय जनता पार्टी ही लोकतंत्र की कातिल पार्टी है? जी हाँ, आज यह सवाल है। इसलिए सवाल है क्योंकि आपने बहुत दिनों से सुना होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार यह कहते घूम रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी नक्सलवादी है, अर्बन नक्सलवादी है। कांग्रेस पार्टी जिस तरीके से वो कहते हैं कि वो भेदभाव वाली पार्टी है और सबकी है। यदि हम इसके इतिहास को देखें तो याद करिए, आज जब मैं आपसे इसकी बात कर रहा हूं तो भारतीय जनता पार्टी का मूल संगठन, जो मातृ संगठन है RSS, वो सौवें साल में प्रवेश कर गया। सौ साल से RSS का एक ही सपना रहा कि कांग्रेस मुक्त भारत, और यह सपना उन्होंने विजयदशमी के ही दिन 1925 को देखा। डॉक्टर केशव हेडगेवार जो थे और डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार, और ये जो हेडगेवार थे ये असल में एक डॉक्टर थे और कांग्रेस पार्टी के साथ। और जब खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ और जिस तरीके से उसमें मांग उठी थी और सारी चीजें थी, चाहे मौलाना शौकत हो या, अ, उनके भाई रहे हों, दोनों लोग जो पढ़े लिखे लोग थे। 1919 के विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन ने ऑटोमन साम्राज्य के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे और तुर्की के खलीफा यानी मुसलमानों के सबसे बड़े धार्मिक नेता को सत्ता से हटा दिया था। इसके खिलाफ यह आंदोलन शुरू हुआ था। लेकिन महात्मा गांधी ने शौकत अली और मोहम्मद अली दोनों भाइयों को, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए थे, उनको कहा कि हम आपका साथ देंगे, आप भारत के स्वराज्य की लड़ाई लड़िए इसी तरह, और हम उसमें आपका समर्थन करते हैं कि खलीफा के पक्ष में बोलेंगे। कोई बुराई नहीं थी इस बात को लेकर के। निश्चित रूप से उनकी धार्मिक भावनाएं थी, तो महात्मा गांधी ने कहा था कि जैसे आपके लिए खलीफा पूजनीय है, हमारे लिए हमारी गाय पूजनीय और हम उसके लिए काम करेंगे। वो उस वक्त में कही थी जब सावरकर कह रहे थे कि गाय कोई मां नहीं है, गाय को काट के खाना चाहिए, उसका ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, सावरकर ने कहा था।
और जब यह बात सावरकर ने कही थी, तब गांधी जी ने कहा था कि गाय हमारी जो है पूजनीय है, क्योंकि वो हमें जीवन में वो सब कुछ देती है जिसकी हमें ज़रूरत होती है। नतीजतन स्थिति यह होती है कि गाय का समर्थन करने के कारण हमें इसके बावजूद साथ दिया खिलाफत आंदोलन के नेताओं ने, और उन्होंने एक साथ होकर के खड़े हुए और उसके बाद में सर्वधर्म का यह आंदोलन बन गया। और इसके ज़रिए हमने जलियांवाला बाग की भी लड़ाई लड़ी और हमने दूसरी और आंदोलनों की लड़ाई लड़ी। इस दौरान केशव राम जो है, केशव बलिराम हेडगेवार कुछ नहीं बोले, लेकिन जब उन्होंने देखा कि उनको कहीं पद नहीं मिल रहा है, कहीं पर कोई चांस नहीं मिल रहा है, तो उन्होंने नागपुर में जाकर के एक अलग संगठन बनाया और चंद लोगों के ज़रिए संगठन बनाया गया और ये सारे मनुवादी लोग, इन मनुवादियों ने जो है संगठन बनाया, उसी का नाम बाद में एक साल तक तो नाम भी नहीं रख पाए थे। सोचिए आप कितने बड़े विचारक। तो यह स्थिति हुई तो यही RSS का गठन होता है। और इस RSS के गठन में जिस तरीके से यह लोग करते हैं, तो उसमें एकमात्र इनका उद्देश्य होता है कि हमें कांग्रेस मुक्त भारत बनाना है। जबकि कांग्रेस की तमाम सारे नेता जो उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष रही थी, एनी बेसेंट दंगों के बाद मालाबार गई थी और उन्होंने एक अखबार में आर्टिकल लिखा था कि कैसे इसको सपोर्ट किया था। इसके बाद में इसी तरीके से 1923 में जब नागपुर में सांप्रदायिक दंगे हुए थे तो किस तरीके से जब वहाँ कलेक्टर ने हिंदुओं की झांकी रोक दी थी, उस समय हेडगेवार ने दोनों धर्मों को लड़ाने का काम किया था। और इसी तरीके से मालाबार की जो घटना थी उसमें जिस तरीके से रोटी सेकने का काम हेडगेवार ने किया था, वहीं से उनको यह लगा और हिंदू महासभा के साथ मिलकर के उन्होंने यह काम शुरू कर दिया। और इसका नतीजा क्या हुआ कि आज तक नफरत में देश जल रहा है। 1925 में जब विजयदशमी के दिन यह संगठन बना तो हेडगेवार ने इसको लेकर के जिस तरीके से किया था, बड़े चंद लोग थे और उन्होंने जब शुरू किया तो उसमें क्या था? नफरत थी। मुंजे का वह गणित था जो वो सीख के आए थे हिटलर से, वो सीख के आए थे नाजी के उस उससे, और जिनके लिए नाजी आदर्श रहे हों, वो लोग क्या करेंगे? वो लोकतंत्र के तो निश्चित रूप से दुश्मन होते हैं। वही हो रहा। आज जब यही किया जा रहा, तो जब लोकतंत्र की लड़ाई कांग्रेस लड़ रही है, संविधान को हाथ में लेकर के लड़ रही है, सबको हक देने की लड़ाई लड़ रही है, तब भारतीय जनता पार्टी फिर से अपने उसी मातृ संगठन वाला काम करती है। कांग्रेस को जैसे तब हेडगेवार ने नफरत वाला ढंग से प्रस्तुत किया था, कांग्रेस सबको लेके चलना चाहती थी, वो सिर्फ एक समुदाय की बात कर रहे और कांग्रेस सबको लेके चली, लड़ाई लड़ी, जीती, देश को आजाद कराया। वो सिर्फ उस धर्म की बात कर रहे थे, अंग्रेजों की गुलामी में साथ जाने की बात कर रहे थे। ऐसी स्थिति में कांग्रेस ने जो रास्ता अख्तियार किया, टाइम लग गया उसमें, लेकिन अपना लोकतंत्र बनाया। आज राहुल गांधी वही संविधान की किताब लेकर के चल रहे हैं और सर्वधर्म सर्व जाति का समाज की जो है सरकार और पार्टी और सब कुछ बनाना चाहते हैं। और जब यह कर रहे हैं तो नरेंद्र मोदी को वो अर्बन नक्सल लगते हैं, वो जाने क्या लगते हैं। तो मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी तो आतंकियों की पार्टी है, इसने तो आतंक फैलाया है, देश के अंदर जो किया है उस पर कौन नहीं कहेगा कि जिस तरीके से इन्होंने छल कपट से चुनाव जीता है, जिस तरीके के इन्होंने धंधे किए हैं, उन सबसे कैसे ये सरकार में जनता के मत से नहीं आते, छल कपट से आते हैं, नफरत फैला के आते हैं। हरियाणा में भी हमने बड़ा स्पष्ट देखा, हिंदू मुस्लिम के बीच तो इन्होंने नफरत फैलाई थी, हिंदू सिख के बीच भी फैलाई। इन्होंने जाट और गैर जाट करके हिंदुओं के बीच में भी लड़ाई कराई। इन्होंने जो जाट और अदर्स के बीच में करके दलितों और उनके बीच में भी लड़ाई कराई। तो लड़ाई कराने का यह क्रम लगातार उनके द्वारा जारी। इससे आप एक बात बिल्कुल समझ सकते हैं कि क्या किया जा रहा है और इसका नतीजा क्या हो रहा है। इसका नतीजा यह हो रहा है कि हरियाणा की 20 सीटों का कांग्रेस ने रिकॉर्ड दिया है कि कैसे उनमें ईवीएम के नंबर दिए हैं कि इतनी इतनी ईवीएम जो है सस्पेक्टेड है, क्योंकि उनमें निन्यानवे परसेंट बैटरी है और यदि वोटिंग में इस्तेमाल हुई वाली ईवीएम होती तो 60 से 70 परसेंट के बीच में बैटरी होती, उससे ज्यादा नहीं हो सकती है।
बावजूद इसके जब इस तरह की स्थिति होती है तो आप समझ सकते हैं। तो यह है, इसीलिए कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि लिंचिंग में कौन शामिल रहता है, तो लिंचिंग की जितनी घटनाएँ देश में हुई उनमें भारतीय जनता पार्टी के लोग शामिल रहते हैं और प्रधानमंत्री कांग्रेस को अर्बन नक्सल कहते हैं। तो इसी पर उन्होंने सवाल उठाया, आतंकवादियों की पार्टी क्यों ना इसे कहा जाए, क्योंकि जिस तरीके से ये नफरत का खेल कर रही है, देश के अंदर तमाम हुए दंगों में इनका हाथ है, चाहे मालेगांव का ब्लास्ट हो और चाहे समझौता ब्लास्ट हो, इन सब में ये बातें सामने आई। तो ऐसी स्थिति में जहां-जहां बीजेपी की सरकारें हैं वहां दलितों, आदिवासियों के ऊपर, अल्पसंख्यकों के ऊपर किस तरीके से हमले किए जाते हैं, यह कहीं किसी से छिपा नहीं है। और इसके बाद में खुद को कहते हैं, mohanbhagwat के जिस तरीके से बयान आते हैं, वो खुद बताते हैं कि कैसे वो देश को बांटना चाहते हैं, वो देश को बांटने के लिए किस तरीके से संविधान बदलने की बात कहां से आई थी, RSS से ही आई थी, भाजपा नेताओं की तरफ से आई थी। और उसके बाद रिजर्वेशन खत्म करने की बात कहां से आई थी, वो भी RSS से आई थी, भाजपा नेताओं के ही तरफ से आई थी। और इसी तरीके से हरियाणा में जब ये सब कुछ चला तब क्या हुआ, बांग्लादेश में हिंदुओं पे जब अत्याचार हुआ तो वहां पर पूरी ताकत के साथ खड़े होने के लिए कभी भी भाजपा नहीं गई, नरेंद्र मोदी नहीं गए, उनकी पार्टी नहीं गई। चंद लोगों से बयान दिलवाए जाते, लेकिन खुद बोलने की हिम्मत नहीं होती है। क्यों? क्योंकि असल में नफरत फैलाने का ये लोग काम करते हैं और जब यह काम करते हैं तो निश्चित रूप से आता है। प्रधानमंत्री कहते हैं कि 100 साल में प्रवेश कर गई RSS. प्रधानमंत्री खुद उसके प्रचारक रहे हैं, यानी उन्हीं के पुरोधा रहे हैं उसी नफरत के, और उसका उदाहरण भी मौजूद है। खुद ही बताते हैं कि किस तरीके से वह वेश बदल बदल करके भागा करते थे और काम किया करते थे। तो क्या करते थे, कौन सा ऐसा पाप का काम करते थे कि वेश बदल के आपको भागना पड़ता? मैं हूं, आप हैं, कोई अपना क्या वेश बदल के भाग रहे होते? हमने कोई चोरी की है क्या? हमने कोई गलत काम किया है क्या? फिर हम क्यों भागे? सामना करेंगे। यदि आप एफआईआर दर्ज करेंगे तो हम डरपोक तो है नहीं, हम उसके लिए लड़ेंगे। यदि आप हमला करेंगे हम उसका भी जवाब देंगे, लेकिन हम नफरत नहीं फैलाएँगे।
तो जब यह काम करने वाली पार्टी, उसका मात्र संगठन आज सौवें साल में प्रवेश कर गया है, तो उस समय भी कांग्रेस इतनी मजबूत है कि इतनी भारतीय जनता पार्टी की बेईमानी के बाद भी हरियाणा में मत प्रतिशत लगभग बराबर है। यानी जनता आज यह मान के चल रही है कि ताकत के बूते आप सत्ता तो हथिया सकते हैं, लेकिन जनता आपको स्वीकार नहीं करती। जनता ऐसे किसी व्यक्ति को स्वीकार नहीं करती है जो इस तरीके की बेईमानी कर। तो ये बेईमानी करके छद्म तरीके से लूटा गया लोकतंत्र है, सत्ता है। जिस तरीके से आम आदमी पार्टी ने पौने दो परसेंट वोट लेकर के अपनी जमानत जब्त करा करके कांग्रेस को हराने का काम किया, जिस तरीके से बहुजन समाज पार्टी ने दो परसेंट से कुछ अधिक वोट लेकर के कांग्रेस को हराने का काम किया, दलितों के हक छीनने का काम किया, और जिस तरीके से नफरत फैलाने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया, उसके बावजूद कांग्रेस इस स्थिति में चुनाव आयोग, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स सब का प्रयोग करने के बाद भी कांग्रेस इस स्थिति में, तब तब झूठे आरोप लगाना, झूठी बातें करना, अनर्गल किसी को चरित्र हनन करना, तो यही तो कर रहे हैं और यही लगातार हो रहा है। एक चरित्र हनन में बताता हूं, भारतीय जनता पार्टी समर्थित तमाम सारे पत्रकार हैं जो वास्तव में छद्म लोकतांत्रिक बने हुए हैं, वो किस तरीके की हरकतें करते हैं। एक जिक्र करता हूं एक सीट का, जिसको लेके तमाम सारे लोग चर्चा करते हैं कि बल्लभगढ़ से कांग्रेस पार्टी ने श्रीमती पराग शर्मा को टिकट दे दिया। क्यों दे दिया? पराग शर्मा को टिकट देने का फैसला ऐसे नहीं हुआ। पराग शर्मा के पिता उन्नीस सौ सत्तासी में कांग्रेस पार्टी के वहीं से एमएलए थे और उनका परिवार बुरे से बुरे वक्त में भी कांग्रेस के साथ रहा, हर समय कांग्रेस के साथ रहा। पराग शर्मा खुद एनएसयूआई में, यूथ कांग्रेस में, सब में रही और मेहनत की, और उसके बाद में उन्हें टिकट देने का फैसला हो चुका था पहले ही, जो एक पहली टेंटेटिव लिस्ट बनी थी। कांग्रेस पार्टी की जो वहां पर दो बार एमएलए रही थी, कांग्रेस पार्टी ने उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा दे करके जो है पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बनाया था शारदा राठौर को, वो मलाई खाने के लिए भाजपा में चली गई थी।
और फिर एन चुनाव के वक्त आ जाती हैं कांग्रेस में। तो कांग्रेस कहती है कि नहीं, आपको टिकट तो नहीं देंगे, यदि ऐसे आना है तो आइए। वो उनका हाँ ठीक है, और आई, शायद उन्हें प्लेस किया गया था बीजेपी द्वारा। आई तो उन्होंने एक काम किया कि वो बागी खड़ी होकर के कांग्रेस के प्रत्याशी को हराने का काम करती। कांग्रेस पार्टी का प्रत्याशी बहुत बुरी तरह से हारा, लेकिन इसके बावजूद क्या किसी गद्दार को यदि दे दिया जाता तो इस बात का क्या वो था कि यदि सत्ता के लिए चंद सीटों की इधर उधर होती तो वो पड़ला नहीं बदल लेते। उनकी इंटीग्रिटी डाउटफुल थी। क्या आप किसी ऐसे गद्दार को टिकट देने का पक्ष लेंगे? कभी नहीं लेंगे मेरी समझ से। तो ऐसे लोगों को कहा जाता है कि आप किनारे रहिए, मदद करिए यदि कुछ करनी। वही किया था कांग्रेस, लेकिन उन्होंने यह काम किया तो स्वाभाविक सी बात है इस पर चर्चा होनी चाहिए। लेकिन सबसे पहले चर्चा होनी चाहिए कि देश में क्या हो रहा। असल में यह देश लोकतंत्र की हत्या कर रहा है और यह देश नहीं कर रहा, इस देश की सत्तारूढ़ पार्टी कर रही है जो अपने आप को ही इस दे, देश प्रस्तुत करती है और वो कर रहा है RSS, क्योंकि यह पार्टी RSS से चलती है। तो आज विजयदशमी के दिन जब यह हो रहा होता है तो निश्चित रूप से चिंता का विषय है कि किस तरीके से यह सब घटनाएं हो रही, रेल दुर्घटनाएं हो रही हैं, बेटियां सुरक्षित नहीं है, किसान सुरक्षित नहीं है और देश की सीमाएं सुरक्षित नहीं है। बावजूद इसके यदि कोई वोट देता है बीजेपी को या बीजेपी की बी टीम को, तो दोषी कौन है? सोचिए आप भी और संकल्प लीजिए विजयदशमी का कि आगे से हम ये गलती नहीं करेंगे। राहुल गांधी बार-बार कह रहे थे, याद करिए लोकसभा चुनाव में भी कहा था और इसमें भी कहा था, पूरी ताकत से वोट देना जिससे गड़बड़ ना कर सके। आप देखिए जिन सीटों पे कांग्रेस बहुत मजबूत थी उन सीटों पे इन्होंने गड़बड़ नहीं किया है। जहां पे थोड़ा अंतर देख रहे थे वहीं पर ये सारी गड़बड़ी की गई। तो ये वही 20 सीट हैं जहां थोड़े अंतर से गड़बड़ी। तो इस खेल को आप समझिए, यानी यदि यह खेल ना हुआ होता तो कांग्रेस सत्ता में होती, आपने भरपूर ताकत से वोट दिया होता तो यह काम नहीं हो पाता। यह काम तभी हो पाता है जब आप कमजोर वोटिंग करते।
पहले तो वोटिंग कम हुई हरियाणा में, स्वाभाविक सी बात है, निकल के आए नहीं आप देश के लोकतंत्र के लिए और कहेंगे कि कांग्रेस ने ये कर दिया, राहुल गांधी ने ये कर दिया, केसी venugopala ने कर दिया। केसी केसी venugopala की ड्यूटी राष्ट्रीय स्तर तक और प्रदेश के स्तर तक संगठन बनाने की है। इसके नीचे का संगठन बनाने की ज़िम्मेदारी वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष की होती है, वो राष्ट्रीय संगठन मंत्री की नहीं होती। तो ऐसी स्थिति में आप समझ लीजिए वो ये फ्रेमवर्क बना देता है, इसके आगे का काम विस्तार का लोकल यूनिट्स का, उनका जो काम होता है बाकी सबसे कोऑर्डिनेशन का हो, वो दोनों काम वो अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर। लेकिन उन पर इसलिए तोड़ा जाता है कि राष्ट्रीय स्तर पर संगठन को अच्छा उन्होंने कर दिया, प्रदेश स्तर पर उन्होंने बना दिया, अंदर जो खेल है वो तो आपको देखना है। तो ऐसी स्थिति में हर कोई को यह समझना चाहिए कि यदि उसने मजबूत वोटिंग की होती तो शायद यह हाल ना होता। लेकिन यही काम नहीं। भाजपा का संगठन बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत अच्छा है। जब सब कुछ इतना अच्छा है तब भी भाजपा कांग्रेस के ही आसपास है, जिसके पास तो स्थानीय स्तर का संगठन भी नहीं था। इससे आप समझ लीजिए कि सिर्फ संगठन से चुनाव नहीं होता है, यदि जनता चाहती है तब बदलाव होता है। और जनता यह डट गई होती तो कांग्रेस हरियाणा में सत्ता में होती और ये फांसीवादी बाहर हो गए होते। और चूँकि इन्होंने कसम ली हुई है कि अपने सौवें साल में कांग्रेस मुक्त भारत बनाएँगे, तो ये सिर्फ उसी का ही जो सपना है सौ साल से लिए घूम रहे हैं, उस सपने का यह हिस्सा। जय।